कांग्रेस की और राहुल गांधी की असली चुनौती को समझना है तो गुजरात को याद रखिए, बहुत बड़ा उदाहरण है। गुजरात में सबसे बड़ी समस्या ये नहीं थी कि कांग्रेस कमजोर पड़ रही थी, सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि बीजेपी का विरोधी वोट दो हिस्सों में बंटता दिखाई दे रहा था, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस। दोनों की हालत खराब हुई। आम आदमी पार्टी को तो जो मिल जाए वो बेहतर है, क्योंकि गुजरात में कोई जगह या जमीन थी ही नहीं पहले, लेकिन कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा झटका रहा। रही सही जो सीटें थी वो भी चली गई। 2017 का प्रदर्शन दोहराना तो दूर की बात है, प्रदर्शन और गिर गया, बहुत बुरी स्थिति हुई। बीजेपी को ऐतिहासिक जीत मिल गई। बहरहाल अब बड़ा सवाल ये उठता है कि राहुल गांधी की यात्रा में जुटी हुई भीड़ या लोग क्या वोटों में कन्वर्ट होंगे? ये बात सिर्फ गुजरात की नहीं है, पहले से कहा जा रहा है ये चुनावी यात्रा नहीं, चुनावी यात्रा नहीं है, लेकिन ये विश्वास करिए कि कांग्रेस को भी इस बात का इल्म नहीं था कि ये यात्रा इतने रिस्पॉन्स के साथ आगे बढ़ेगी। लिहाजा अब कांग्रेस को लगता है कि राहुल गांधी की बदली हुई इमेज और यात्रा को लगातार मिलता हुआ रिस्पॉन्स, ये अगर आगे भी जारी रहता है तो कांग्रेस आगामी चुनाव यानी लोकसभा चुनाव 2024 और उससे हो, पहले होने वाले 2023 के विधानसभा चुनाव में कुछ बड़ा कमाल कर सकती है। अब यात्राओं की राजनीति को समझ लेते हैं। ये यात्रा हल्के में मत लीजिए। राहुल गांधी अकेले यात्रा पर नहीं निकले हुए हैं। बिहार में रणनीतिकार प्रशांत किशोर जनसुराज यात्रा निकाल रहे हैं। Telangana के मुख्यमंत्री KCR यानी चंद्रशेखर राव भी रैली को निकाल रहे हैं, उन्होंने भी आयोजन किया है और उन्होंने तमाम पार्टियों को बुलाया है। अब मैंने गुजरात का जो पहले उदाहरण दिया वो समझ लीजिए। गुजरात में विपक्षी पार्टियां जो थी वो आपस में लड़ रही थी, इसलिए बीजेपी मजबूत हो गई। यही स्थिति विपक्ष की फूट की वजह से लोकसभा के चुनाव में भी देखने को मिल सकती है और विपक्ष इस बात को जानता है, इसीलिए दबे सुरों में ही सही राहुल गांधी का समर्थन करते आपको सब दिखाई देंगे। अभी तृणमूल कांग्रेस की तरफ से भी एक तरह का समर्थन ही देखने को मिल रहा है, तारीफ की जा रही है, अच्छा काम कर रहे हैं। शरद पवार खुलकर साथ में रहते हैं, नीतीश कुमार खुलकर साथ में आए, मायावती Akhilesh yadav ने दूरियां बनाकर रखी लेकिन शुभकामनाएं देते रहे। कुल मिलाकर विपक्ष कहीं ना कहीं अपरोक्ष रूप से समर्थन दे रहा है राहुल गांधी को, लेकिन खुलकर सामने नहीं आ रहा। राहुल गांधी क्या कहते हैं, उनकी राजनीतिक मजबूरियां होंगी। खैर ये अपनी जगह सही भी मालूम पड़ता है क्योंकि उत्तर प्रदेश की सियासत अलग है, लोकसभा चुनाव की सियासत अलग है। ये नुकसान कैसे पहुंचा सकता है? KCR की दूरियां हमेशा कांग्रेस से रही है। अब KCR जो रैली निकाल रहे हैं उसमें उन्होंने तमाम पार्टियों को न्योता भेजा और तमाम पार्टियों में ये उन्होंने ध्यान रखा कि ये कांग्रेस के साथ वाली ना हो, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा के समापन के लिए कांग्रेस ने भी विपक्षी दलों को न्योता भेजा, लेकिन मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और Telangana के KCR, इनको शामिल नहीं किया गया। तो KCR ने भी इसी तरह से जवाब दिया। उनकी जो अपनी प्रस्तावित रैली है, ऐसे किसी भी दल या नेता को आमंत्रित नहीं किया गया जिसका परोक्ष समर्थन भी कांग्रेस के साथ में है। परोक्ष हो अपरोक्ष हो, कैसा भी समर्थन देखने को मिले। हालांकि एक एक्सेप्शन है, अपरोक्ष समर्थन Akhilesh yadav का है, खुलकर नहीं है। वो कभी बोलते हैं कांग्रेस बीजेपी एक जैसे हैं, कभी शुभकामना संदेश देते दिखाई देते हैं। ये दोनों चीजें इस ओर इशारा करती हैं कि ना खुलकर साथ में ना खुलकर विरोध में है, लेकिन KCR के साथ में है। उत्तर प्रदेश में नहीं चले लेकिन Telangana में जाकर चलेंगे। अब समझने वाली बात यह है कि लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष दो खेमों में अभी से बटा हुआ दिखाई दे रहा है। ये विपक्ष की सबसे बड़ी कमजोरी है। इसी विपक्षी एकजुटता के लिए राहुल गांधी को, कांग्रेस को बहुत काम करना पड़ेगा। एक गुट कांग्रेस का है तो दूसरा गुट KCR का बनता दिखाई दे रहा है। यात्रा को लेकर कांग्रेस और भारत राष्ट्र समिति दोनों ने अपनी अपनी विचारधारा और लोकसभा चुनाव के लिए अपने आप को साबित करने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। किस तरह से कर रहे हैं वो देख रहे हैं आप रैलियों के माध्यम। पीएम मोदी के खिलाफ जो खड़ा हो सकेगा, जो चेहरा बन सकेगा, वो विपक्ष का चेहरा होगा। निश्चित तौर पर KCR टक्कर नहीं दे पाएंगे इस लिहाज से, लेकिन KCR बहुत मुमकिन है ऐसे किसी धड़े के साथ जाना चाहते हो या वो बहुत राहुल गांधी पर विश्वास नहीं कर रहे हैं। कब तक हो सकता है आने वाले दिनों में वो भी वो बात माने जो कई विपक्ष के नेता मान रहे हैं, या कम से कम कांग्रेस तो कह ही रही है कि राहुल गांधी बदले हुए राहुल गांधी, राहुल गांधी खुद कह रहे हैं वो राहुल गांधी कहीं पीछे छूट गया, वो खत्म हो गया, ये नया राहुल, मैं उसको भुला चुका हूं। ये बातें खुद अब राहुल गांधी के बयान में सुनने को मिलती है। कह रहे थे कि बड़ी मशीनरी लगाई गई इमेज को खराब करने के लिए। राहुल गांधी खुद जानते हैं कि इमेज इतनी गड़बड़ा गई थी कि विपक्ष छोड़िए, उनकी अपनी पार्टी के नेता जो है वो नहीं चाहते थे कि वो उनके लिए प्रचार करने आए। खैर, दौर बदला है और राहुल गांधी एकमात्र आसरा भी दिखते हैं। प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, गांधी परिवार के जो दो चेहरे हैं, ये कांग्रेस की धुरी फिलहाल दिखाई पड़ते हैं। और कांग्रेस एक ऐसी स्थिति में कि यहां से अगर कांग्रेस को ये आगे ले जाते हैं तो इनको बहुत लंबे समय तक राजनीति में याद रखा जाएगा। पीएम मोदी को टक्कर देने के लिए सभी को एक साथ लाने के प्रयास हो रहे हैं। हालांकि जिस तरीके से अभी से पार्टियों में काट छाट की रणनीति चल रही है, उससे ये साफ जाहिर है कि विपक्षियों में एकता का जबरदस्त अभाव है। खम्मम में विपक्षी दलों का एक जमावड़ा लग सकता है और इसकी कोशिशें Telangana के मुख्यमंत्री KCR कर रहे हैं। 18 जनवरी को खम्मम में एक बड़ी रैली को संबोधित करने वाले हैं। हाल ही में उन्होंने अपनी Telangana राष्ट्र समिति का नाम बदलकर भारत राष्ट्र समिति किया है। इसके बाद ये उनकी पहली बड़ी रैली है। इस रैली के लिए, और Telangana में अब फिर चुनाव भी नजदीक आ रहे हैं तो चुनाव का माहौल बन रहा है। कई दलों को निमंत्रण भेज दिया उन्होंने। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, ये तो खैर आम आदमी पार्टी के हो गए दोनों, केरल के सीएम पिनरई विजयन, ये वो हैं जो अभी कांग्रेस के साथ में नहीं दिखते। आपको याद होगा केरल में भारत जोड़ो यात्रा निकली तो पिनरई विजयन के भी कमेंट आए थे। हालांकि मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी को बिहार में देखें तो सरकार में साथ दिखाई देते हैं, और भी हो सकता है और जगहों पर कई बार समीकरण बनते दिखाई देते हैं, लेकिन केरल में यात्रा निकालने को लेकर उनकी नाराजगी थी। अब महत्वपूर्ण नाम, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh yadav को भी रैली में शामिल होने के लिए न्योता भेजा जा चुका है। Akhilesh yadav वो कॉमन फैक्टर हैं जहां दोनों के ही न्योते गए हैं। Akhilesh yadav को दो लोग साथ में लाना चाहते हैं। Akhilesh yadav क्यों? उत्तर प्रदेश की सियासत बहुत महत्वपूर्ण है, Akhilesh yadav की अपनी ताकत है, लेकिन Akhilesh भी जानते हैं KCR बहुत दूर है, KCR का उत्तर प्रदेश की राजनीति से कोई लेना देना नहीं, कोई जमीन ही नहीं है उनकी वहां पर। हाँ, KCR राष्ट्रीय परिदृश्य में या कोई गठबंधन हो रहा है, खबरों के लिहाज से, राजनीति में महत्व के लिहाज से Akhilesh yadav को एक महत्व मिलता है। कई मुख्यमंत्रियों को भेजा, पिनरई विजयन को भेजा जा रहा है, Akhilesh yadav को निमंत्रण भेजा जा रहा है। लेकिन राहुल गांधी के साथ चलते हुए दिखने में दिक्कत है। उसकी वजह है कांग्रेस की बेशक कमजोर जमीन सही, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की जमीन है। कांग्रेस अपने आप को रिवाइव करने की कोशिश कर रही है। किसके बूते पर? जब समाजवादी पार्टी कांग्रेस के साथ आई तो कांग्रेस कमजोर हो गई, समाजवादी पार्टी को फायदा हुआ। अभी अगर समाजवादी पार्टी या कोई भी अन्य दल कांग्रेस के साथ जाता है तो निश्चित तौर पर कांग्रेस को फायदा होगा, लेकिन किस कीमत पर, इस बात का भय है। इसी को राहुल गांधी कहते हैं उनकी अपनी राजनीतिक मजबूरियां हैं। Akhilesh yadav ने हामी भर दी है KCR के निमंत्रण पर, यह बड़ी खबर है। राहुल गांधी का भी निमंत्रण था, चिट्ठी का जवाब चिट्ठी से देकर शुभकामनाएं दे दी गई, यात्रा में शामिल नहीं हुए, लेकिन KCR की रैली में शामिल होंगे। यानी यूपी की रैली से परहेज है और Telangana की रैली में शामिल होंगे। क्यों? इस रैली के जरिए KCR विपक्षी कुनबे को मजबूत करना चाहते हैं। और नीतीश कुमार से उन्होंने प्रयास शुरू किए थे, आपको याद होगा, बंगाल जब बिहार गए थे और नीतीश कुमार से मुलाकात की, उसके बाद नीतीश कुमार लगातार दिल्ली में अलग-अलग राजनीतिक दलों से मिलते रहे। अगले लोकसभा चुनाव में बीजेपी के खिलाफ मजबूती से चुनाव लड़ने का प्लान विपक्ष बना रहा है। हाल ही में KCR ने राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भी पार्टी दफ्तर की शुरुआत की थी। रैली में लालू नीतीश को आमंत्रण नहीं मिला है। Telangana के मुख्यमंत्री KCR ने बिहार के सीएम नीतीश और लालू प्रसाद यादव को या उनके परिवार को यात्रा में शामिल होने के लिए न्योता नहीं भेजा है, जबकि KCR का लालू परिवार से निकट का संबंध रहा है। नीतीश कुमार के साथ तो हाल ही में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस साझा करते हुए दिखाई दिए थे। केंद्र में मंत्री रहते हुए लालू प्रसाद यादव और वो दोनों दिल्ली में पड़ोसी भी थे। यही कारण है कि KCR के सपने जब राष्ट्रीय आकार ग्रहण करने लगे तो उन्होंने सबसे पहले तेजस्वी यादव को हैदराबाद बुलाकर उनसे परामर्श लिया था। यहां पर सवाल उठता है कि क्या कांग्रेस के साथ होने से लालू नीतीश को KCR ने आमंत्रित नहीं किया? आपको आपको बता दें कि बिहार में महागठबंधन की सरकार चल रही है जिसमें कांग्रेस भी शामिल है, और देखा जाए तो लालू प्रसाद यादव कांग्रेस पार्टी से काफी प्रभावित भी रहते हैं। सोनिया गांधी का वो हमेशा से सपोर्ट करते रहे हैं। विदेशी मूल का जब मुद्दा उठाया गया था तो लालू प्रसाद यादव खड़े रहे थे साथ में, और वो हमेशा से कांग्रेस की तरफ दिखाई देते हैं। तो कांग्रेस के साथ जाने में उन्हें कोई परहेज नहीं होगा, ये माना जा रहा है। रैली में जाकर Akhilesh कांग्रेस को क्या संदेश दे रहे हैं, ये एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है। राजनीतिक जानकार मानते हैं कि 18 जनवरी को KCR की रैली में जाने की हामी भरकर Akhilesh yadav ने कांग्रेस को स्पष्ट संदेश दे दिया है। Akhilesh पहले भी कांग्रेस और बीजेपी को एक ही जैसी पार्टी बताते रहे हैं।
अब जब हिंदी बेल्ट और खासतौर पर यूपी में कांग्रेस काफी कमजोर हो गई है तो Akhilesh ने बिना किसी हिचक के दूरी बनाना ही बेहतर समझा है। दरअसल Akhilesh के लिए अतीत में भी कांग्रेस के साथ जाने से कुछ फायदा नहीं मिला था। उदाहरण के लिए साल 2017 के यूपी विधानसभा चुनाव में Akhilesh और राहुल गांधी एक साथ चुनावी मैदान में उतरे थे। यूपी के दो लड़के, आपको याद होगा, जमकर तस्वीरें वायरल की गई थी, एक नारा बना दिया गया था। दो युवाओं के साथ आने से माना जा रहा था कि बीजेपी का बड़ा नुकसान हो सकता है, लेकिन चुनावी नतीजों में भगवा पार्टी ने एक तरफा जीत दर्ज की थी। इसके अलावा यूपी में कांग्रेस का अधिक वोट बैंक भी नहीं होने की वजह से Akhilesh थर्ड फ्रंट की ओर देख रहे हैं। उन्होंने इसके जरिए यह संदेश दिया है कि वो गैर बीजेपी और गैर कांग्रेसी एकता पर जोर देने वाले हैं। वो कांग्रेस जैसी राष्ट्रीय पार्टी के मुकाबले क्षेत्रीय दलों पर ज्यादा भरोसा कर रहे हैं। इसके बाद से सवाल उठने लगे हैं कि क्या Akhilesh yadav ने लोकसभा चुनाव के लिए अपने पत्ते खोल दिए? क्या उनकी समाजवादी पार्टी अगले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के बजाय अन्य दलों को पसंद करने वाली है? बुलाने के बाद भी यात्रा में नहीं पहुंचे थे Akhilesh yadav, ये याद रखना होगा। भारत जोड़ो यात्रा की अगर बात करें तो कुछ सालों पहले तक कांग्रेस के इर्द गिर्द घूमने वाली राजनीति अब बदल गई है। यूपी की बात करें तो सपा बसपा जैसे क्षेत्रीय दल कांग्रेस को ज्यादा भाव देने के मूड में नहीं है। इसकी झलक पिछले दिनों तब दिखाई दी जब भारत जोड़ो यात्रा लेकर राहुल गांधी उत्तर प्रदेश पहुंचे। यात्रा में शामिल होने के लिए कांग्रेस ने Akhilesh, जयंत चौधरी, मायावती, राजभर वगैरह बाकी के नेताओं को भी न्योते भेजे गए थे, लेकिन कोई भी इसमें शामिल नहीं हुआ। Akhilesh yadav ने तो शुरुआत में यहां तक कह दिया कि बीजेपी और कांग्रेस दोनों एक ही हैं, हमारी पार्टी की विचारधारा अलग है। हालांकि बाद में Akhilesh yadav और मायावती ने चिट्ठी के जरिए भारत जोड़ो यात्रा को शुभकामनाएं जरूर दी थी। वहीं जयंत चौधरी भी यात्रा में नहीं पहुंचे, लेकिन अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं को भेज दिया था और राष्ट्रीय लोकदल के कार्यकर्ताओं ने जमकर स्वागत किया था। कुछ जगह पे विरोध भी हुआ था चौधरी चरण सिंह को लेकर, या उनको माल्यार्पण पुष्पार्पण नहीं हुआ इसके लिए। पिछले कुछ दिनों में Akhilesh yadav की रणनीति से साफ हो गया है कि उनके कांग्रेस के साथ जाने के बजाय थर्ड फ्रंट का हिस्सा बनने की ज्यादा संभावना है। Akhilesh पर अब Akhilesh की राजनीति की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश की सियासत ऐसी क्या है जिसमें Akhilesh yadav अपने समीकरण देखते हैं? और राहुल गांधी से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब सवाल पूछा गया था तो उन्होंने कहा था, हमारा दिल का रिश्ता है, हम भी नफरत को खत्म करना चाहते हैं, वो भी नफरत के खिलाफ है। मायावती Akhilesh के बारे में बोल रहे थे और साथ ही साथ में कहा था उनकी राजनीतिक मजबूरियां हैं। अब इन राजनीतिक मजबूरियों को जरा उत्तर प्रदेश की सियासत से समझते हैं और समझते हैं Akhilesh पर किस तरीके से राजभर, ओम प्रकाश राजभर जो पुराने सहयोगी रहे हैं, वो हमलावर हुए हैं। दरअसल सुभाषपा प्रमुख ओपी राजभर अपने बयानों और अपने चौंकाने वाले फैसलों को लेकर चर्चा में रहते हैं। पिछले दो चुनाव में उन्होंने यूपी की दोनों बड़ी पार्टियों भाजपा और सपा के साथ मिलकर बारी बारी से चुनाव लड़ा है और चुनाव के बाद दोनों ही पार्टियों से अलग भी हो गए। कभी योगी को निशाने पर लेते रहे ओपी राजभर और अब आजकल समाजवादी पार्टी के प्रमुख Akhilesh yadav उनके फेवरेट बने हुए, निशाने पर लेने की बात की जाए तो। गुरुवार को उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी की तारीफ कर दी। राहुल गांधी की पदयात्रा पर राजभर ने कहा कि वो एक मंझे मंझाए नेता हैं, विरासत के नेता हैं, संघर्ष कर रहे हैं। जब तक कांग्रेस ने संघर्ष किया है सत्ता में रही है।
सपा और बसपा ने संघर्ष किया तो वो भी सत्ता में आए थे। अब भाजपा जनता के बीच संघर्ष कर रही है और सत्ता में है, तो क्या राजभर लोकसभा चुनाव कांग्रेस के साथ मिलकर लड़ने के बारे में विचार कर रहे हैं? राजभर को लेकर बीजेपी और सपा अपना रुख साफ कर चुकी है। ऐसे में राजभर के लिए क्या कांग्रेस ही एकमात्र विकल्प है? क्या लोकसभा चुनाव के चलते राजभर राहुल की तारीफ कर रहे हैं? ये भी एक महत्वपूर्ण पहलू। देखिए, अचानक से आप जब KCR, राहुल, Akhilesh की बात हो रही है तो ओम प्रकाश राजभर को क्यों लाते हैं? स्थानीय राजनीति को भी समझिए। उत्तर प्रदेश में जिस सियासी मजबूरी की बात राहुल गांधी कर रहे थे वो सियासी मजबूरी है, यहाँ के समीकरण अलग हैं, उत्तर प्रदेश के समीकरण अलग हैं। Telangana में किसके साथ जाते हैं, महाराष्ट्र में किसके साथ जाते हैं, इससे Akhilesh yadav की उत्तर प्रदेश की राजनीति पर बहुत फर्क नहीं पड़ता, लेकिन कांग्रेस के साथ जाते हैं तो बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि बेशक कमजोर ही सही लेकिन अच्छी खासी जमीन अब भी है कांग्रेस के पास वहां पे। ऐसा नहीं है कि कांग्रेस का कार्यकर्ता नहीं है, कांग्रेस किसी भी समय पर अपनी ताकत को बढ़ा सकती है। और जो क्षत्रप बड़े हुए हैं उत्तर प्रदेश में वो भी धीरे धीरे ऐसे ही बढ़े हैं। KCR और नीतीश दिखे थे एक साथ तो, तो काफी चर्चा हुई थी कि ये तीसरा मोर्चा बन रहा है, लेकिन नीतीश कुमार ने तो कांग्रेस की पैरवी की। बिहार में भाजपा जेडीयू की सरकार थी और तेजस्वी नेता प्रतिपक्ष थे। समय थोड़ा और पास आया तो पिछले आ, साल 31 अगस्त को KCR ने पटना जाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की थी। उस वक्त बिहार में भाजपा के हाथ से सत्ता फिसल गई थी और नीतीश कुमार महागठबंधन के साथ नई सरकार के मुखिया बने। हालांकि तब भी KCR ने नीतीश के नेतृत्व के बारे में पूछे गए प्रश्न पर चुप्पी साध रखी थी। विपक्षी एकता की कवायद में अब क्या फूट पड़ रही है, ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। है भी विपक्षी एकता जैसी अभी तक कोई चीज देखने को नहीं मिली है। विपक्षी एकता जो है वो होनी चाहिए, ये कांग्रेस को लगता है, विपक्षी दलों को लगता है, लेकिन कोई एकता दिखाई नहीं पड़ती, ये बात भी सही है। सब अपनी अपनी राजनीति कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव अलग हैं, विधानसभा चुनाव अलग हैं, क्षेत्रीय राजनीति की मजबूरियां अलग हैं और लोकसभा में किसी एक बड़े दल के पीछे खड़ा होना इसकी मजबूरी अलग है और वो कांग्रेस दिखाई पड़ता है। इसके बाद भी पटना जाकर मिलने और साथ साथ मीडिया के सामने आने से ऐसा माना गया था जब KCR नीतीश कुमार आए थे कि बाधाओं के बावजूद भाजपा के विरोध में नीतीश और KCR और तेजस्वी ये एक तिकड़ी बनेगी, लेकिन अब KCR का साथ ऐसा लगता है छूट गया। दरअसल विपक्ष में नेतृत्व की लड़ाई में तृणमूल कांग्रेस केवल कुछ मुद्दों पर कांग्रेस के साथ आती है, वरना दूर रहती है। आम आदमी पार्टी का हाल ही में हाल भी कुछ ऐसा ही है, जबकि KCR लगातार दूरी बनाकर रखे हुए हैं। अब जबकि वो केंद्रीय राजनीति में आने को सोच रहे हैं तो तिकड़ी बनाकर एक मजबूत समूह बनाने की कोशिश में जुटे हैं और कांग्रेस से अलग भी दिखना चाहते हैं। यूपी में कांग्रेस के अछूत होने की कहानी यात्रा के दौरान देखने को मिली है। विपक्षी दलों को एक पाले में लाने की कोशिश कांग्रेस की ओर से की गई थी, लेकिन कोई भी दल उत्तर प्रदेश में राहुल गांधी के साथ कदम ताल करता नहीं दिखा। अब तक तो कुछ इसी तरह की स्थिति बनी हुई दिखाई दे रही है। भाजपा विरोध के नाम पर एक पाले में विपक्ष को लाने की कवायद यूपी में सफल होती नहीं दिख रही है। तमाम विपक्षी दल राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा से कन्नी काट रहे हैं। ऐसे में सवाल उठ रहा है कि आखिर यूपी की सियासत में कांग्रेस अछूत क्यों बन गई है और क्या Akhilesh yadav राहुल के प्रयासों को कमजोर कर रहे हैं? बहुत बड़ा सवाल है। क्या कारण है कि कांग्रेस के प्रति विपक्ष अपनी अलग सोच रख रहा है। इसका सबसे बड़ा कारण प्रदेश में जातिगत राजनीति और वोट बैंक पॉलिटिक्स को माना जा रहा है। यूपी में कांग्रेस के वोट बैंक को कब्जा कर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने अपनी राजनीतिक इमारत खड़ी की है। कमजोर होते विपक्ष के बीच यूपी चुनाव और मैनपुरी लोकसभा सीट पर उपचुनाव के बाद समाजवादी पार्टी अपनी स्थिति को मजबूत बना रही है। वहीं मायावती निकाय चुनाव के जरिए अपनी ताकत बढ़ाने की कोशिश में जुटी दिखती है। इन तमाम मुद्दों के बीच कोई दल प्रदेश में नए राजनीतिक विकल्प को अपने सामने खड़ा नहीं होने देना चाहता। उदाहरण के लिए कांग्रेस। अभी राहुल गांधी को कांग्रेस भाजपा के समक्ष एक विकल्प के रूप में खड़ा करने की रणनीति तैयार करती कांग्रेस दिखाई दे रही है। और सपा अध्यक्ष Akhilesh yadav ने पहले तो भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने को चंडू खाने की गप करार दिया था। मीडिया के सवाल पर उन्होंने कहा था कि आप खुद से कहानी मत बनाया कीजिए, इसे कहते हैं चंडू खाने की गप, ये सब हमें मत सुनाइए, तो आप सुनकर आ रहे हैं, हमारी भावना है भारत जोड़ो। सवाल यह है कि बीजेपी को हटाएगा कौन? उनका इशारा यूपी में अपनी तरफ था, मतलब प्रदेश में वो कांग्रेस के साथ खड़े होकर नहीं दिखना चाहते हैं, अपने बूते पर काम करना चाहते हैं। कुछ यही रणनीति ममता बनर्जी की है, सभी की यही रणनीति है जितने क्षत्रप है कि हम अपने अपने राज्य, क्यों उनको भी तो सांसद चाहिए, कांग्रेस को सपोर्ट करके कांग्रेस को मजबूत कर देंगे, इनको क्या मिलेगा? कांग्रेस कमजोर हुई है तब तो क्षत्रप बड़े हैं, तभी तो इनकी ताकत बढ़ी है। ये एक महत्वपूर्ण बात है, बिंदु है जिसको कांग्रेस भी जानती है। राजनीतिक दलों ने क्यों किनारा किया है उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये स्पष्ट तौर पर समझ में आती। कुछ और वजहों पर चर्चा करें तो यूपी में विपक्ष का चेहरा इस समय Akhilesh yadav है। भारतीय जनता पार्टी से नाराज वोट बैंक अब उनके पाले में जाता है, उनके साथ राष्ट्रीय लोकदल भी खड़ा है। दोनों ही दलों ने राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा से किनारा किया है। पश्चिम उत्तर प्रदेश पिछले करीब दो सालों में सबसे ज्यादा चर्चा के केंद्र में रहा। किसान आंदोलन रहा इसका कारण। किसान आंदोलन के बाद चुनाव में कांग्रेस पंजाब की सत्ता से बाहर हो गई। पश्चिम यूपी में भी न कांग्रेस न सपा रालोद गठबंधन को इसका फायदा मिला। हालांकि पिछले दिनों हुए खतौली विधान विधानसभा के उपचुनाव में जीत से रालोद सपा गठबंधन उत्साहित है। कांग्रेस का इतिहास का सबसे खराब प्रदर्शन देखने को मिला यहाँ पे। लंबे समय के बाद यूपी में कांग्रेस ने अकेले चुनाव लड़ा। शुरुआती समय में जरूर प्रियंका गांधी गठबंधन के लिए सहमत दिखी, लेकिन आखिरकार चुनावी मैदान में अकेले उतरने का फैसला किया, फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ। इस बार पार्टी को दो सीटों पर मिली जीत इतिहास का सबसे खराब प्रदर्शन है। इसके पहले साल 2017 के विधानसभा चुनाव में पार्टी को सात सीटों से संतोष करना पड़ा था। पिछला यूपी चुनाव कांग्रेस और सपा ने मिलकर लड़ा था, लेकिन इसके बावजूद पार्टी कोई कमाल नहीं दिखा पाई। साल उन्नीस सौ इक्यावन में हुए यूपी विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने बम्पर जीत हासिल की थी। तब पार्टी को तीन सौ अठासी सीटें मिली थी। इसके बाद दूसरे विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने दो सौ छियासी सीटों पर कब्जा किया था। बाद में उन्नीस सौ अस्सी में पार्टी को तीन सौ नौ, उन्नीस सौ पचासी में दो सौ उनहत्तर, और साल इक्यानवे में हुए विधानसभा चुनाव में कांग्रेस 50 का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाई थी। लेकिन अभी क्या हालत है, अभी तो कुछ भी नहीं बचा है, बिल्कुल साफ। ऐसे में इस बार के नतीजे पार्टी के लिए सबसे खराब साबित हुए। चुनावी मैदान में उतरी प्रियंका और कोई जादू नहीं चला। साल 2022 का यूपी विधानसभा चुनाव जो है वो कांग्रेस पार्टी के लिए पूरी तरह से Priyanka Gandhi Vadra के नेतृत्व में लड़ा जा रहा था। कई महीनों तक प्रियंका ने खुद को प्रदेश की राजनीति में झोंका, विपक्ष की ओर से सशक्त आवाज बनी, हाथरस का मुद्दा उठाया, लखीमपुर खीरी का उठाया, उन्नाव का उठाया, बहुत मुद्दे उठाए, यूपी सरकार पर निशाने साधे। लखीमपुर खीरी में तिकुनिया कांड के बाद वो देर रात ही लखनऊ से लखीमपुर रवाना हो गई। उन्नाव का आपको मामला याद होगा कितना किस तरीके से उठाया था, गिरफ्तार तक कर लिया गया था लखीमपुर खीरी वाले मामले में। तो प्रियंका लगातार दावे करती रही कि जब भी प्रदेश में कोई बड़ा मुद्दा उठाया तो वो उनके और उनकी पार्टी द्वारा ही उठाया गया। प्रियंका ने यह भी कहा था कि यूपी में उनकी लड़ाई लंबे समय तक, लड़की हूं लड़ सकती हूं, ये नारा भी दिया था बाद में विधानसभा चुनाव में, लेकिन कोई फायदा नहीं मिला, कांग्रेस कोई कमाल नहीं कर पाई। मणिपुर से भी खराब कांग्रेस का यूपी में प्रदर्शन रहा। जिन पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए उनमें मणिपुर भी शामिल है, जहां यूपी में 403 सीटों में से पार्टी को दो सीटों पर जीत मिली। तो मणिपुर में पांच सीटें जीतने में कामयाब रही थी कांग्रेस। ऐसे में कांग्रेस का यूपी में प्रदर्शन मणिपुर के मुकाबले भी काफी खराब रहा और मणिपुर में एक बार फिर से बीजेपी ने वापसी की, पार्टी को बत्तीस सीटों पर जीत मिली। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से कांग्रेस का ग्राफ जो है वो लगातार गिरता चला गया। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष तक अपना चुनाव हार गए। यूपी के जरिए राष्ट्रीय राजनीति में वापस आने की कोशिश कर रहे कांग्रेस को नतीजों से झटका लगा था और यूपी चुनाव के ऐन वक्त ऐन पहले ही नेताओं ने पार्टी का साथ छोड़ दिया था। उनके प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू थे, वो चुनाव हार गए थे। निषाद गठबंधन के डॉक्टर असीम कुमार ने एक लाख चौदह हजार नौ सौ सत्तावन मतों से हरा दिया था। खैर ये एक पुरानी कहानी हो गई, लेकिन कुल मिला के ये है कि अब कांग्रेस जो है वो धीरे धीरे उसका ग्राफ उत्तर प्रदेश में बहुत कमजोर होता चला जा रहा है। Akhilesh yadav इस बात को जानते हैं, लेकिन राष्ट्रीय राजनीति में Akhilesh yadav कहाँ है? उनको उत्तर प्रदेश की चिंता है। उत्तर प्रदेश में वो अपने चेहरे को मजबूत रखना चाहते हैं। और ये भी समझ लीजिए कि Akhilesh yadav इस चुनौती को भी जानते हैं कि जब लोकसभा का चुनाव होगा तो विधानसभा चुनाव जैसा माहौल नहीं होगा। मैनपुरी की जीत से वो उत्साहित जरूर है, लेकिन उनको ये भूलना नहीं चाहिए कि यहां पर मुकाबला बीजेपी और उनका तभी कांटे का हो सकता है जब बाकी के दल भी उनके साथ कहीं दिखाई दे रहे हैं। नहीं तो आजमगढ़ एक बहुत बड़ा उदाहरण है। बेशक मैनपुरी में खुश हो जाइए, आजमगढ़ भी इनका गढ़ था और आजमगढ़ में क्या हालत हुई जब बहुजन समाज पार्टी के गुड्डू जमाली उतर गए तो सबको पता है। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के बाद में एक बात तो तय है, विधानसभा चुनाव में जो भी प्रदर्शन कांग्रेस का रहा हो, लोकसभा चुनाव के लिहाज से कांग्रेस और उनका चेहरा यानी राहुल गांधी ये एक बड़े चेहरे के तौर पर स्थापित हो। कितनी टक्कर दे पाएंगे, कितना बड़ा चेहरा बन पाएंगे, कहना बहुत मुश्किल है। प्रधानमंत्री मोदी के समकक्ष वो खड़े हो पाएंगे नहीं हो पाएंगे, उनकी लोकप्रियता क्या रहेगी, अभी कहना बड़ा मुश्किल है। लेकिन फिर भी अगर कोई केंद्र का दल दिखाई देता है तो वो कांग्रेस है। तो Akhilesh yadav की मजबूरी यह है कि उत्तर प्रदेश में कोई साठगांठ नहीं करने चाहते, बंटवारा नहीं करना चाहते। दूसरा, बाकी देश में जो हो रहा है उसमें शरद पवार, ममता बनर्जी, KCR क्या कहते हैं उनके साथ में चलना चाहते हैं। कांग्रेस से भी कोई ऐसा विशेष परहेज नहीं है, हालांकि वो कह चुके हैं कि कांग्रेस बीजेपी हमारे लिए दोनों बराबर है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की सियासत की बात, उत्तर प्रदेश में जब यात्रा है तो कमेंट कुछ और है। इसीलिए उत्तर प्रदेश में नजदीक की यात्रा तक तो वो नहीं गए, लेकिन Telangana जाएंगे KCR की यात्रा में।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।